हाई अबरीवन वेलकम बेक टू माई चैनल मुन की मम्मी रियल लाइफ रियल होम आज मैं आपके लिए एक ऐसे सेक्ट की रेसीप लेकर आई हूँ कि उसको पीने के बाद आपको दुफैर तक लंज तक तो भूख लग ही नहीं सकती अगर आप कॉलिज में हैं ऑफिस में काम कर रहे हैं या घर पर काम कर रहे हैं और एक बार ये नास्ता आप आपने ले लिया यानि ये शेक ही लिय लिया तो आपको पार दीजिए इसमें सुगर कि जगह आप शहर डाल दीजिए तो ये और भी ज्याद़ी हो जाएगा और लंज से पहले तो भूग लगेगी ही नहीं आपको ये नेवर फिल हंगरी अगेंस शेक है तो फ्रेंड्स इसमें आपको मैंने बताया आपको चाहिए अंजीर बादाम, काजू, किसमिस, पिस्ता, चिरोंजी, खजूर यानि आप छुआरा भी हो सकते हैं रात को और फिर सुबह को जब शेक बनाए तो यूस कर लीजिए सोया बीन, चना, मिल्क, सुगर, इलाइची पाउडर और आप सुगर की जगा हनी ले लीजिए कोई भी फ्लेवर चाहते हैं तो एसेंस डाल सकते हैं इसमें नहीं तो इलाइची का तो इंडियन बहुत इच्छा जादा टेस्ट होता है तो ये देखिए इस तरह से आप सब मिक्सी में डाल दीजिए जार में और पीस लीजिए और आप ठंडा ठंडा यूस कीजिए गर्मी है तो ठंडा असर दिया है तो आप नॉर्मल पी लीजिए इसको ये इतना टेस्टी शेक है और एक वारे आप इसको पीएंगे तो मुझे याद करेंगे कि कितना अच्छा शेक बताया था आपको भूख लगी नहीं सकती अगर आप रात को पीते हैं रात भर बैट रहें काम करने के लिए तो सुबह तक भूख नहीं लगेगी और सुबह को आपने पी लिया तो आपको लंज से पहले तो भूख लगी नहीं सकती लंज तो आप फर आपकी मर्ची आप करें नहीं करें इसमें फाइबर, प्रोटीन आप देख रहें ना इसमें सोया बीन भी है चना भी है, काजू है, किसमिस है, अंजीर है यानि की टोटल परफेक्ट नास्ता है यह आपके लिए और टेश्टी भी होता है यह अब सुबह को कौन पराथा बनाएए सारे फूर्ट काटो, यही ब्रेड, वो लो, यह सब इससे अच्छा है आप यह सब भी हो दीजिए डेली और सुबह को मिक्सी में पी सिए और दूद के साथ और पी लीजिए बस तो आपको मेरी डेसिपी बहुत पसंद आएगी, एक बार आप जरूर बनाईएगा और कमेंट्स करके मुझे बताईएगा कि आपको कैसा लगा और अभी तक मेरा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब कर लीजिए, लाइक, शियर कीजिए तिल देन, बाई बाई, जैमाई